So our today's topic is tautology, contradiction and contingency. So I'll explain it first. Tautology में जब truth table की सारी वैल्यूज़ ट्रू आ जाए तो वो tautology होता है, सारी फॉल्स आ जाए तो it is contradiction, and mixed में अगर वैल्यूज़ है तो it is contingency. So first example हम देखते हैं tautology का। P और Q लग रहा है हमें इस एग्जाम्पल में, दो वेरिएबल्स है इसलिए चार रोज़ बनेगी, दो टाइम ट्रू दो time false, then true false true false. फिर हमें लग रहा है P implication Q and Q implication P। हमने देखे थे लास्ट वीडियो में कि इम्प्लीकेशन का रूल है, फर्स्ट इसमें ट्रू और सेकंड फॉल्स है तो वैल्यू फॉल्स आएगी, बाकी सारी ट्रू, तो ये उसका result. Then Q implication P में हम देखेंगे फर्स्ट में अगर ट्रू है और सेकंड में फॉल्स, तो Q से हमें P की तरफ देखना है, तो फर्स्ट ट्रू और फॉल्स थर्ड वाली रो में है तो फॉल्स वैल्यू आ गई, बाकी सारी ट्रू। अब हम इन दोनों का करेंगे डिसजंक्शन। ये tautology का एक एग्जाम्पल है, तो हमें निकालना है P implication Q disjunction Q implication P, इन दोनों का डिसजंक्शन कर रहे हैं हम। डिसजंक्शन का रूल है दोनों फॉल्स है तो फॉल्स आएगा, बाकी सारी ट्रू। तो यहाँ हमें कहीं भी दोनों फॉल्स नहीं मिल रही इसलिए ट्रू आ जाएगा। तो ये सारी ट्रू वैल्यूज़ हैं, मतलब ये tautology का एग्जाम्पल है हमारा, ट्रू वैल्यूज़ है सारी। नेक्स्ट हम देखते हैं दूसरा एग्जाम्पल Contradiction का। ये क्वेश्चन दिया है हमें, इसको सॉल्व करके हम देखेंगे Contradiction है या नहीं। तो दोनों पी क्यू दो वेरिएबल्स दिए, इसको हम truth table की वैल्यूज़ प्लेस कर देंगे, दो ट्रू दो false, then true false true false. P का निगेशन हमें निकालना है, तो जहाँ ट्रू है वहाँ फॉल्स हो जाएगा और जहाँ फॉल्स था वहाँ ट्रू, तो निगेशन ऑफ पी में false false true true. Next हमें निकालना है P conjunction negation of Q, तो P और निगेशन ऑफ Q में दोनों ट्रू जहाँ है वहाँ ट्रू लेंगे, बाकी सारे फॉल्स। ये लास्ट वीडियो में डिस्कस की हूँ मैंने कंजंक्शन। इसे हम जो भी रिजल्ट आया है इसे हम कंजंक्शन करेंगे Q के साथ। कंजंक्शन का रूल था दोनों ट्रू थे तो ट्रू, बाकी सारे फॉल्स। तो यहाँ दोनों में ही हमें कहीं भी Q में और इस ब्रैकेट में कहीं भी दोनों ट्रू नहीं दिख रहे हैं तो सारे फॉल्स आ जाएंगी वैल्यूज़। जब ये सारी फॉल्स आ जाती है तो ये हो जाता है contradiction. So this is the example of contradiction.
कोई अगर हमें क्वेश्चन दिया तो हम ऐसे सॉल्व करके उसे निकाल सकते हैं वैल्यू। देन थर्ड हम देखते हैं Contingency. हमें यहाँ लग रहा है P Q negation of P, ये तीनों चीज़ें क्वेश्चन में हमें लग रही है, दोनों ट्रू दोनों फॉल्स। ये हमेशा सेट रहेगा, अगर दो वेरिएबल है तो चार row, then true false true false. Negation में ऑपोजिट आ जाएगा, फॉल्स ट्रू फॉल्स ट्रू। इसे हम देखते हैं Contingency में पी इम्प्लीकेशन क्यू हम ले रहे हैं। फर्स्ट वाला अगर ट्रू है सेकंड फॉल्स है तो आएगी वैल्यू फॉल्स। तो फर्स्ट ट्रू और सेकंड फॉल्स हमें फर्स्ट रो में दिख रहा है, बाकी सारे ट्रू है। तो ये आ गया पी इम्प्लीकेशन क्यू का आंसर। अब हमें इसे कंजंक्शन करना है निगेशन ऑफ पी के साथ, मतलब इस ब्रैकेट से जो निगेशन ऑफ पी है इसे हम कंजंक्शन करेंगे। ये दोनों का कंजंक्शन करके देखते हैं आगे। ओके, अब कंजंक्शन में हम देखेंगे दोनों ट्रू जहाँ पर है वहाँ ट्रू लिख देंगे, बाकी सारे फॉल्स। इसे ये थोड़ा सा करेक्शन कर रही हूँ मैं, आप इसे खुद सॉल्व करके देख सकते हो एक बार, ये थोड़ा सा सिली मिस्टेक्स हो गए। तो दोनों ट्रू है, इसका फाइनल आंसर निकाल के हम देखते हैं। इस ब्रैकेट को देखेंगे और निगेशन ऑफ पी को, तो यहाँ सिर्फ लास्ट वाले में मुझे ट्रू दिख रहा है, तो ये दोनों हो जाएंगे ट्रू। कंजंक्शन का रूल था दोनों ट्रू है तो ट्रू, बाकी सारे फॉल्स, तो ये दोनों ट्रू वाले में ट्रू आ जाएगा, बाकी सारे फॉल्स। ये एक एग्जाम्पल है छोटा सा जहाँ मिक्स्ड वैल्यूज़ आएगी, ये हो जाता है Contingency. आप इसे एक बार Contingency वाला ये एग्जाम्पल फिर से सॉल्व करके देखिए। Okay, thank you.